हरिओम प्रिय दर्शकों, मैं हूं Pt Balralm Pandey, हाजिर हूं मार्च 2023 मीन राशि वालों का मासिक राशिफल लेके। बात करेंगे आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा, आपका घर परिवार कैसा रहने वाला है, मैरिज लाइफ, लव लाइफ, ये स्टूडेंट के लिए कैसा रहने वाला है मार्च का महीना, आपका कैरियर, आपका व्यापार, ये सभी बातें हम करने वाले हैं। वो सभी प्रश्न जो आपके मन में उठते हैं उनके हम उत्तर जानने वाले हैं। और लास्ट में हम ये जानेंगे कि एक ऐसा उपाय जिसे करके आप मार्च के महीने को बेहतर बना सकते हैं, जो कि साढ़े साती चल रही है, फिर भी आप अपने मार्च के महीने को, अपने जीवन को बेहतर बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं ग्रहों की स्थिति। तो जैसे कि आप देख पा रहे होंगे कि आपके द्वादश भाव में सूर्य, बुध और शनि देव बैठे हुए हैं और प्रथम भाव में गुरु और शुक्र युति करके बैठे हुए हैं और द्वितीय भाव में राहु, तो अष्टम भाव में केतु बैठे हुए हैं और तृतीय भाव में मंगल। तो ये है ग्रहों की स्थिति और ये राशिफल आपके चंद्र राशि के आधार पे बनाया जा रहा है। तो आइए सबसे पहले हम जान लेते हैं स्वास्थ्य। तो स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो आपके प्रथम भाव में गुरु और शुक्र बैठे हुए हैं और गुरु अपने स्वराशि के हैं, मीन राशि के हैं। तो कहा जाए कि स्वास्थ्य आपका बेहतर रहने वाला है, स्वास्थ्य में कोई खास समस्या नहीं रहने वाली है। और गुरु की दृष्टि हमेशा अमृतमयी मानी जाती है, तो आपके सप्तम भाव में भी गुरु की दृष्टि पड़ रही है और शुक्र आपके प्रथम भाव में ही बैठे हुए हैं, परंतु शुक्र 12 मार्च को आपके द्वितीय भाव में चले जाएंगे। तो कहा जाए कि आपका स्वास्थ्य बेहतर रहने वाला है। और ये अलग बात है कि साढ़े साती चल रही है, परंतु साढ़े साती का जो प्रभाव है वो डिपेंड करेगा आपके जन्म कुंडली में कैसी स्थिति है ग्रहों की। हम बात करेंगे लास्ट में। अब बात कर लेते हैं ये स्टूडेंट की, छात्रों की। तो ये स्टूडेंट के लिए पंचम भाव, और पंचम भाव में जो राशि है वो चंद्रदेव की राशि है और चंद्रदेव सवा दो दिन में ही अपनी राशि का परिवर्तन करते रहते हैं हम, और सबसे जल्दी राशि परिवर्तन करने वाले ग्रह चंद्रदेव ही माने जाते हैं। तो देखा जाए तो स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव स्टूडेंट के लिए उतार चढ़ाव भरा समय रहने वाला है, क्योंकि चंद्रमा जब अच्छी स्थिति में होंगे तो अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। परंतु अच्छी बात यह है कि देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि है पंचम भाव में, पांचवी दृष्टि से देवगुरु बृहस्पति पंचम भाव में देख रहे हैं।
और चंद्रदेव की राशि है चंद्रमा और गुरु मित्र ही है, तो इसमें और वैसे भी गुरु की दृष्टि अमृतमयी होती है और सबसे शुभ ग्रह गुरु ही कहलाते हैं। तो इसलिए फिर भी देवगुरु हमेशा आपका बेहतर करने की कोशिश करेंगे, तो स्थितियां सामान्य कही जा सकती हैं। अब बात करें यदि लव लाइफ की, तो लव लाइफ पंचम भाव, और पंचम भाव में देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि तो है, परंतु चंद्रमा कहीं ना कहीं मन में शंकाएं उत्पन्न करेंगे, मानसिक टेंशन देंगे। लव लाइफ में छोटी छोटी बातों को लेके वाद विवाद हो जाना, मानसिक तनाव बन जाना, ये स्थिति बनने वाली है। चंद्रमा मन के कारक है। अब जैसे अष्टम भाव में चंद्रमा जिस दिन रहेंगे उस दिन समस्याएं होंगी, मन में कहीं ना कहीं शंकाएं होंगी और आप मन ही मन सोचते रहेंगे कि हमारा जो लव पार्टनर है वो क्या कर रहा है, क्या सोच रहा है, पता नहीं, ये सब चीज़ें। तो इसके लिए आप दैनिक राशिफल हमारे चैनल में रहता है, उसे देख सकते हैं, तो उससे बहुत कुछ आपको मालूम पड़ता रहता है क्या स्थितियां हैं। तो इसलिए थोड़े मन को अपने कंट्रोल में रखना है और लास्ट में हम उपाय भी जानेंगे, तो उसे करके आप बेहतर बना सकते हैं। अब बात कर लेते हैं मैरिड लाइफ की, दाम्पत्य जीवन की। तो सप्तम भाव, और सप्तम भाव में बुध देव की राशि जो प्रदर्शित हो रही है आप देख पा रहे होंगे, और बुध देव आपके द्वादश भाव में हैं और बुध देव राशि परिवर्तन करने वाले हैं 16 मार्च को, तो फिर वो प्रथम भाव में आपके आ जाएंगे और सप्तम दृष्टि से देखेंगे आपके दाम्पत्य के घर को, सप्तम भाव को। और गुरुदेव की भी दृष्टि है, बहुत बढ़िया है, और शुक्र भी चले जाएंगे द्वितीय भाव में। तो ये स्थिति कहना चाहिए कि मार्च के मध्य अर्थात 16 मार्च के बाद स्थितियां दाम्पत्य जीवन में बेहतर हो जाएंगी। अभी थोड़ी स्थितियां गड़बड़ रहेंगी, कुछ वाद विवाद होते रहेंगे और कुछ मानसिक टेंशन भी होते रहेंगे और आपके दाम्पत्य जीवन में आपके लाइफ पार्टनर की थोड़ी ध्यान ध्यान रखना होगा। स्वास्थ्य में कुछ समस्याएं हो सकती हैं, खासकर पैरों में समस्याएं या कफजन्य तकलीफें बन सकती हैं। तो अपने दाम्पत्य जीवन को थोड़ा आपको संभालना होगा, उनके स्वास्थ्य को, और थोड़ा 16 तारीख तक संभालना, उसके बाद स्थितियां बेहतर होंगी। तो कहते हैं ना कि थोड़े समय यदि आपने संभाल लिया तो फिर आगे बेहतर है। और अब बात कर लेते हैं करियर की। तो गुरु की राशि है और गुरु की स्थिति बहुत बढ़िया है, अपने स्वराशि के बैठे हुए हैं। और कहा जाए तो गुरु की जो दृष्टि है तो आपके जैसे पंचम भाव में पड़ रही है तो ज्ञान का है, और ज्ञान जब हमारा बेहतर रहता है और मंगल भी आ जाएंगे <clears throat> तेरह मार्च को आपके अभी तृतीय भाव में, फिर आ जाएंगे चतुर्थ में और फिर दृष्टि डालेंगे आपके कार्य क्षेत्र में, तो बेहतर स्थिति बनेगी। तो कहा जाए कि करियर के हिसाब से थोड़ा पहले ध्यान रखना होगा तेरह मार्च तक, और उसके बाद स्थितियां बेहतर हो जाएंगी। थोड़ा सा दस बारह दिन की बात है, उसके बाद जो भी आपको निर्णय लेना हो, जो भी महत्वपूर्ण काम करना हो तो उसके बाद करें। और साथ में इस बात का भी ध्यान रखें कि आपको जल्दबाजी नहीं करना है अपने काम में, अच्छे ढंग से, क्योंकि वैसे भी मीन राशि वालों का स्वभाव होता है सोचना अधिक और करना कम। तो इस बात को थोड़ा आपको ध्यान रखना है कि करना ज़्यादा है और सोचना कम है, या तो जो आप सोच रहे उतना कर डालो तो बढ़िया है। तो इसलिए यदि इस बात का ध्यान रखते हैं तो करियर के क्षेत्र में आपको उन्नति प्रगति मिलने वाली है। और जैसे ही मंगल आ जाएंगे आपके चतुर्थ भाव में, वैसे ही आपके अंदर एक एनर्जी उत्पन्न होगी, जिसकी वजह से आप हर एक काम को बड़ी शीघ्रता और अच्छे ढंग से कर सकेंगे। तब फिर लोग प्रभावी होंगे आपसे और आपकी प्रशंसा करेंगे और आपको वृद्धि भी करियर करियर के क्षेत्र में मिलने वाली है। अब बात कर लेते हैं, और अच्छी बात यह भी है कि करियर के क्षेत्र में, और साथ में अब हम बिजनेस की बात कर लेते हैं, व्यापारियों की। व्यापारियों के लिए भी वही स्थिति है, जैसे ही बुध आएंगे आपके प्रथम भाव में तब स्थितियां बेहतर हो जाएंगी। उसके पहले सोलह मार्च के पहले थोड़े आपको संभाल के चलना होगा, खासकर अपने वाणी में किसी को कुछ कहने से पहले बेहद सावधान रहना होगा, क्योंकि बुध वाणी के अधिपति हैं, तो इसलिए आपको अपने वाणी में खासकर और अधिक खर्चों में बेफुज मतलब ऐसे खर्चे जिसका कोई मतलब नहीं है, ऐसे खर्चों से बचना होगा और अपने वाणी में संयम रखना होगा। वैसे भी व्यापारियों का काम लोगों से अक्सर मिला जुला होता है, तो इसलिए बेहद ज़रूरी होगा वाणी में कंट्रोल रखना। और साथ में मंगल जब आएंगे अभी तृतीय भाव में, फिर चतुर्थ में आ जाएंगे तो फिर बेहतर होगा, क्योंकि मंगल की राशि है आपके भाग्य भाव में, तो फिर भाग्य का भी साथ मिलने लगेगा, चाहे आप व्यापारी हों या जॉब करते हों, जो भी करते हों आप, हर एक व्यक्ति के लिए भाग्य यदि आपका बेहतर होता है तो हर एक काम को हम आसानी से कर सकते हैं। तो फिर आपको भाग्य का भी साथ मिलने लगेगा, तो आप बहुत अच्छा हर एक क्षेत्र में कर पाएंगे। तो प्रिय दर्शकों, आपको इन बातों का ध्यान रखना है थोड़ा स्टार्टिंग में, और फिर अब हम जान लेते हैं लास्ट में उपाय, और साथ में थोड़ा सा हम चर्चा करते हैं। जैसे कि साढ़े साती है तो बहुत लोग अभी मन में प्रश्न उठ रहा होगा आपके कि हमारे साढ़े साती चल रही है तो समस्याएं होने वाली हैं, और साथ में जैसे स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य में भी समस्याएं होती हैं, क्योंकि थोड़ा टेंशन होना और मानसिक उलझने होना और शरीर में दर्द आदि की समस्याएं, ऐसी बहुत सारी समस्याएं होती हैं। और साथ में साढ़े साती का प्रभाव तो आपने देखा ही होगा, आपने वीडियो देखा होगा।
तो कहा जाए कि शनिदेव किसी को तकलीफ नहीं देते हैं, हम अपने आप को ही तकलीफ देते हैं। शनिदेव हमेशा न्याय करते हैं, न्याय के देवता हैं। मतलब वो ऐसे गुरु हैं जो आपको बिल्कुल कहता नहीं ऐसा करना ही है, अर्थात आपको गलत रास्ते में नहीं सही रास्ते में चलना ही है। ऐसे ऐसे नहीं कि बस कह दिए और भूल गए। आपने यदि गलती की तो उसका दंड वो देने वाले हैं। तो यदि आप सही रास्ते में चलते हैं, अपने आ, कर्मों को अच्छे ढंग से करते हैं, तो शनिदेव भले आपकी स्थिति कैसी भी हो आपकी कुंडली में शनिदेव की, फिर भी आपको अच्छा फल देंगे वो। ये बात आप गांठ बांध लीजिए। कोई भी ग्रह और ख़ासकर शनिदेव, यदि आपने अच्छे कर्म करने शुरू कर दिए, आपने आलस्य छोड़ दिया और सोचना कम और करना ज़्यादा कर दिया, तो शनिदेव आपको अच्छा रिजल्ट देने लगेंगे। ये आप समझ लीजिए, बहुत बड़ा उपाय है शनिदेव का। शनिदेव न्यायप्रिय और कर्म करने वाले ग्रह हैं। तो आप कर्म करिए, आलस्य मत करिए और सत्य के रास्ते में चलिए, तो आपको शनिदेव छप्पड़ फाड़ के देने वाले हैं, समझ लीजिए। कहते हैं ना महान राजयोग, वो हो जाएगा। और साथ में आपको हनुमान जी की शरण नहीं छोड़ना है, आपको पता ही होगा। और साथ में आपको माता लक्ष्मी की आराधना करनी होगी, जिससे माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहे आपके ऊपर। और हनुमान जी की आ, सेवा करना है, सुंदर कांड का पाठ करना, हनुमान चालीसा का पाठ करना, चोला चढ़ाना, आप तो जानते हैं हनुमान जी की सेवा के बताने की कोई ज़रूरत नहीं, सभी जानते हैं। और वैसे भी ये गुरु की राशि है और गुरु की राशि मतलब ज्ञान का भंडार, इसलिए आपको पता है हनुमान जी और माता लक्ष्मी की आराधना करिए और आलस्य छोड़ दीजिए, सोचिए कम, जितना सोचिए उतना कर डालिए। इस चीज़ को आप इम्प्लीमेंट करिए मार्च के महीने में नहीं, खाली अपने जीवन में हमेशा आप जो सोचते हैं उसे लिख लीजिए। जो जो सोचते हैं कि मुझे ये करना है, ये करना है, ये करना है, हो सकता है अभी तक बहुत सारे लोग स्टार्टिंग में ही वीडियो छोड़ के चले गए हों, क्योंकि मैं जब देखता हूँ तो देख कभी कभार वैसे तो टीम देखती है, पर मैं जब कभी देखता हूँ तो देखता हूँ कि यदि 10 मिनट की वीडियो हो तो 2-3 मिनट में ही लोग देख के चले जाते हैं और फिर कमेंट करते हैं कि आपने बताया नहीं, अधूरा बताया, जो भी अलग अलग बहुत सारे कमेंट आते हैं। तो इसलिए आ, इस बात का हमेशा ध्यान रखिए कि जो आप सोचते हैं उसे लिख लीजिए और एक एक स्टेप बाय स्टेप, एक काम ने आप आपने पूरा कर लिया, फिर दूसरा कर लिया, ऐसे करके कर डालिए।
जब तक आपने पूरा नहीं किया उसको सोचिए मत, उसके अलावा जो आपने लिखा है उसको करिए, फिर सोचिए आपको क्या करना है। तो ये बहुत आपके काम आने वाला है पूरे लाइफ में। तो प्रिय दर्शकों, ये रहा मार्च के महीने का मासिक राशिफल। यदि दैनिक राशिफल और वार्षिक राशिफल, ज्योतिष से जुड़ी हुई जानकारियाँ या सनातन धर्म से जुड़ी हुई जानकारियाँ प्राप्त करना चाहते हैं तो चैनल में विजिट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद।